बहुत बहुत स्वागत है आपका Tandurust Jeevan चैनल पर। अगर आप नॉर्मल और कम दर्द की डिलीवरी चाहती हैं तो आपको पेरिनियल मसाज शुरू कर देनी चाहिए। पेरिनियल मसाज क्या है, कैसे करनी है और इसे प्रेगनेंसी में किस समय शुरू करना चाहिए जिससे कि डिलीवरी में आसानी हो, तो इसके लिए वीडियो आखिर तक पूरा देखें ताकि आपको पूरी बात समझ में आ सके। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, पेरिनियम योनि और गुदा के बीच का हिस्सा होता है और प्रेगनेंसी के दौरान गर्भस्थ शिशु का सारा वज़न और नीचे की तरफ सारा भार पेरिनियम पर ही पड़ता है। नॉर्मल डिलीवरी के दौरान इस हिस्से पर ज़्यादा दबाव पड़ता है, जिससे कि इस एरिए की मांसपेशियां और स्किन फटने की संभावना होती है। डिलीवरी के दौरान बच्चे के बाहर निकलते समय ये हिस्सा फैल जाता है और बच्चे को बाहर निकालने में मदद करता है। दोस्तों, नॉर्मल डिलीवरी के दौरान ज़ोर लगाने से कुछ पेरिनियम एरिया अपने आप फट जाता है और बच्चे को बाहर निकालते समय अगर योनि बहुत ज़्यादा चौड़ी नहीं हो पा रही है तो डिलीवरी की सुविधा के लिए वह अनियमित रूप से पेरिनियम एरिया को फटने से बचाने के लिए डॉक्टर चीरा भी लगाते हैं और चीरा लगाने से बच्चे को बाहर आने में मदद मिलती है। ये कंडीशन उन महिलाओं की डिलीवरी के दौरान पैदा होने की संभावना ज़्यादा होती है जो कि पहली बार माँ बनती हैं। लेकिन दोस्तों, ये चीरे छोटे होते हैं और कई बार तो इनमें से कुछ में टांके लगाने की भी ज़रूरत नहीं होती। पेरिनियम एरिया में कितने टांके लगेंगे यह उस समय की स्थिति और इस बात पर निर्भर करता है कि कट कितना लंबा और गहरा है। दोस्तों, डिलीवरी के दौरान पेरिनियम एरिया को ज़्यादा फटने से बचाने और पेरिनियल एरिया में चीरा लगने की संभावना को कम करने के लिए आपको प्रेगनेंसी के दौरान पेरिनियल मसाज शुरू कर देनी चाहिए, क्योंकि पेरिनियल मसाज करने से वेजाइना यानी योनि की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती है, वहाँ के मसल्स एक्टिव रहते हैं और वेजाइना और पेरिनियल एरिया में ब्लड सर्कुलेशन में सुधार आता है, जिससे कि डिलीवरी के दौरान पेरिनियल एरिया में चीरा लगने की संभावना भी कम हो जाती है और दर्द भी कम होता है। विशेष रूप से जो महिला पहली बार माँ बन रही होती है उसके लिए ये मसाज बहुत फ़ायदेमंद है। तो अगर आप पहली बार माँ बन रही हैं तो आपको पेरिनियल मसाज ज़रूर शुरू कर देनी चाहिए। दोस्तों, पेरिनियल मसाज करने से नॉर्मल डिलीवरी में आसानी होती है, क्योंकि पेरिनियल मसाज करने से योनि और गुदा के बीच की मांसपेशियों की स्किन के खिंचाव को बेहतर बनाने में मदद मिलती है। इससे वेजाइना यानी कि योनि को फैलने में आसानी होती है और डिलीवरी के दौरान बच्चे के बाहर निकलते समय इस हिस्से को फैलने में मदद मिलती है, जिससे कि डिलीवरी के दौरान दर्द भी कम होता है और बच्चा भी आसानी से बाहर आ पाता है, यानी कि डिलीवरी में आसानी होती है। अब बात करेंगे पेरिनियल मसाज कब और कैसे करनी है। दोस्तों, आपको प्रेगनेंसी के चौंतीसवें वीक से पेरिनियल मसाज शुरू कर देनी चाहिए। आपको पेरिनियल मसाज नहाने के तुरंत बाद करनी चाहिए और मसाज करने से पहले पेरिनियल एरिया को गुनगुने पानी से धोकर साफ़ कर लें या फिर कुछ देर के लिए गुनगुने पानी से भरे टब में बैठें। इससे पेरिनियल एरिया की स्किन और मसल्स रिलैक्स होकर धीरे धीरे सॉफ्ट हो जाएंगे और मसाज करने में आसानी होगी। अगर आपके नाखून बड़े हैं तो इससे वेजाइना पर खरोंच लग सकती है, तो पहले अपने नाखूनों को काट लें। दोस्तों, सबसे पहले आप अपनी पीठ को दीवार से सटाकर यानी कि दीवार का सहारा लेकर बैठ जाएं। बैठते समय पैरों को आगे की ओर रखें। मसाज करने के लिए आप नारियल के तेल, जैतून का तेल या फिर आलमंड ऑयल का प्रयोग कर सकती हैं। ऐसे में अपने हाथों के दोनों अंगूठों में तेल लगाकर पेरिनियल एरिया यानी योनि और गुदा के बीच के एरिया पर गोल गोल घुमाव के साथ हल्के हल्के से मसाज करें और फिर अपने दोनों अंगूठों को अपनी वेजाइना यानी कि योनि के अंदर लगभग एक से दो इंच तक डालें और बाकी की उंगलियों को नितंबों पर रखें और यू शेप में योनि की मसाज करें। इस तरह करीब दो से तीन मिनट तक बाहरी और अंदरूनी पेरिनियल एरिया की मसाज करें। इस दौरान आराम से सांस लें, वेजाइना को ढीला रखें और धीरे-धीरे से मसाज करें। मसाज के दौरान जैसे-जैसे आप कंफर्टेबल महसूस करना शुरू करें, धीरे-धीरे खिंचाव लाने के लिए हल्के दबाव से मसाज कर सकती हैं, लेकिन ध्यान रखें कि योनि पर ज़्यादा दबाव ना पड़े। मालिश करने के बाद योनि को गुनगुने पानी से ज़रूर धोएं। दोस्तों, शुरुआत में ये मसाज आप दो से तीन मिनट के लिए कर सकती हैं, पाँच मिनट तक भी कर सकती हैं और अगर आपको कंफर्टेबल महसूस हो तो धीरे-धीरे फिर इसे दस मिनट के लिए भी आप हफ्ते में तीन से चार बार कर सकती हैं या फिर अगर आप रोज़ाना भी कुछ मिनट के लिए पेरिनियल मसाज कर सकती हैं। दोस्तों, इस तरह मसाज करने से आपका पेरिनियल धीरे-धीरे सॉफ्ट और फ्लेक्सिबल होने लगेगा, वेजाइना की ओपनिंग ढीली होने लगेगी, जिससे कि डिलीवरी के समय आपको कम दर्द व कम परेशानी होगी और डिलीवरी आसानी से हो सकेगी। दोस्तों, अगर आपकी प्रेगनेंसी की आखिरी स्टेज चल रही है और आपको मसाज करने में मुश्किल आ रही है तो ऐसे में आप अपने पति की हेल्प भी ले सकती हैं। लेकिन अगर आपको पेरिनियल मसाज करने में डर लग रहा है या फिर समझ नहीं आ रहा कि ये मसाज कैसे करनी है, तो इस बारे में आप अपनी डॉक्टर से पूछ सकती हैं। तो अभी के लिए इतना ही।